नमस्कार दोस्तों केरियर पॉइंट यूट्यूब चैनल पर आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब करना आप अगर यहां पर 20 क्यूशन भी कर लेते हैं तो आप अपने एक्जाम में एक से दौंक पास सकते हैं आपको इंपोर्टेंट क्यूशन करवाने वाले हैं तो इस वीडियो को लास्त जुरू देखिए और प्रते क्यूशन का अंसर कमेंड बॉक्स में जरूर दीजीगा तो चलिए पहले क्यूशन से क्लास को स्टार्ट करते देखिएगा आज का पहला क्यूशन थाइमेडिन डीमर फोर्मेशन इज डिन इस कॉस्ट बाई देखिएगा देखिएगा अगला क्यूशन देखिएगा अनुवान सी के संकेतों वे लक्षनों का एक पीडी से दूसरी पीडी तक सथानांतरन किसके द्वारा होता है ट्रांस्फर्म ऑप जेनेटिक इनफोर्मेशन फॉम वन जनरेशन टूल नेक्स्ट जनरेशन इस बाई देखिएग एक रखिगा एकजमीनर पूश्ची सकता है डैने की फूलफों देखिए ग्रfilm कीव्जा प्रवावडिंग देखिएका सही आंसर क्या होगा अनुवांसिकी के नियम के लिए ग्रेगर जॉन मेंडल जो है वो पर्षिद हैं option B हमारा right answer हो गाए अगला question देखिएका फ्रेंच ड्रोन मदुमक्ही क्या है? इसका सही आंसर क्या होगा? क्या है? जनन्सम नर. Option A आपका सही आंसर होगा. Most important question, friends. एक जाम कई पार पूछा गया है. देखेंगा, ड्रोन मदुमक्ही क्या है? जनन्सम नर है. Option A आपका सही आंसर होगा. चलिए, अगला question देखते हैं. परकास अंसर में पहला चरण है. The first step in photosynthesis is, right answer क्या होगा, friends. देखेंगा, स्वांगे कंण समता का उत्पादन. Option B हमारा right answer होगा. ठीक है? परकास अंसर में पहला चरण कौन सा है? स्वांगे कंण समता का उत्पादन होता है. Friends, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं कहें, तो प्लीज वीडियो को लाइक जूरू कर दीजिगा, friends. आपका full support इस वीडियो को देना. ठीक है? आप लोगों के लिए इतनी मेनत करें, तो आप लोग प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जूरू करेंगे. अगला question देखिएं. इस वीडियो कीडे जो इनसेक्ट होते हैं, हमारा राइट आनसुरू जगाएं पर. नेक्स देखिएं. अगला question है, लंबी छोटी आथ डैस में पाई जाती है. लंबी छोटी आथ डैस में पाई जाती है. किसे पाई जाती है? हर्भी वोर्स में पाई जाती है. तो option B हमार पहला च्रन होते हैं चलुकोज के विभाजन का पहला च्रन कौन सा होता है एक्जाम के अदर इंपर्टेन्ट क्यूशल यहांसे इक बोक्यूशन आपके ऑप यसां प्लंड होता है सइड कोई होता है ओप्शन C, साइटो प्लाजमा, आपका C हो जाएगा, दा फेस्ट स्टेप और ब्रेकडाउन और ग्लुकोस टेक प्लेस इन साइटो प्लाजमा, ठीक है? तो ओप्शन C हमारा राइट अंसर जाएगा, यहाँ पर, नेक्स देखी, अगला क्यूशन है, कोशिका दवारा संकेद्री पनवता के विरुद, जलके अंतेघण की परिघटना उर्जा हाउस को निमन्न के रूप में जाना जाता है, सक्रिय आउशोशन के रूप में जाता है, याद रखीगा, option B हमारा right answer होगा सब्सक्राइब लिखाओगा option B सही हो जाएगा next देखिए अगर आपने friends अभी तक चैनल को सब्सक्राइब निक्किए तो पहले चैनल को सब्सक्राइब जुरू कर लेजीगा आपकी वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखाओगा उस पर कलीक जुरू कर लेना और उसकी बाद में आपको बैल आइकन दिखेएगा उस पर भी प्रेस कर लेना ठीक है चलिए अगला question देखते हैं एस थाई wilting तब होती है जब कब होती है सही आंसर क्या हो देखीगा वासपोटसर्जन जल आउसोशन से अधिक होता है तब एस थाई wilting होती है ठीक है Transpiration Exist Water Absorption तो option B हमारा राइट आंसर होगा है पर सोड़ी option A सही हो जाएगा चलिए अगला question देखते हैं गुर्दे में मूत्र के निर्मान के दोरान अधिकांस जल को रक्त में पून्य आउसोशित कर लिया जाता है किसके दवारा आउसोशित कर लिया जाता है तो देखें सही आंसर क्या होगा समीप स्थ हड नलिका के दवारा option A राइट आंसर होगा proximal converted टवल के दवारा होता है ठीक है तो option A आपका सही हो जाएगा next देखी dialysis अतिरिक निकालने के लिए उप्योग की जाने वाली परक्रिया है क्या निकालने के लिए परक्रिया है देखेंगा nitrogen अप्सिस्ट उत्पादों जो संचे पर जैहरीला हो जाता है तो dialysis उनको निकालने के लिए परक्रिया है तो option D हमारा right answer का dialysis क्या करता है nitrogen अपसिस चोते हैं उनको संचे पर जैहरीला हो जाता है जिनको भार निकालता है ठीक है अगला question देखी निमलकित में से कौन कौन सा नेफ्रोन द्वारा पूरी तरह से एक सामाने मनुष्यों में आउसोशित होता है कौन सा नेफ्रोन द्वारा पूरी तरह से सामाने मनुष्यों में आउसोशित होता है glucose ठीक है option B है आपका right answer होगा glucose right answer होजएगा अगला question देखी दिल की आवाज सुनने के लिए इस्तिमाल किया जाने वाले यंतर के रूप में जाना जाता है दिल की आवाज सुनने के लिए इस्तिमाल किया जाने वाला यंतर के रूप में जाना जाता है कौन जाना जाता है स्टेतोस्कोप जाना जाता है option A आपका सेज़ेगा तो कौन करते हैं जो डॉक्टर होते हैं वह इसका परियोग करते हैं जो हर्ट के डॉक्टर होते हैं वह स्टेटोस्कोप का जदातर परियोग करते हैं चलिए अगला क्यूशन देखते हैं पचे हुए भोजन का आउशोशन आत्र में जिन संग्रचनाओं दोबारा होता है को कहा जाता है क्या कहा जाता है विली कहा जाता है ओप्षन डी आपका शेयर जएगा विली राइट आंशोवर ठीक है याद रखेगा अब जो और डाइजेस्टीर फूट टेकफलेस इन इंटेंस टाइन बाइस स्ट्रिक्चर कार्ड विली ठीक है राइट आंशोवर क्या होगा विली यहां पर सेयो ओप्षन डी आपका शेयर जएगा अमीनो एसेड राइट आंशोवर फ्रेंश एक्जाम के अंदर यह भी क्यूस्टन कई बार पूछा गया मोस्ट इंपोर्टेंट क्यूस्टन रहेगा आपके एक्जाम के लिए चलिए अगला क्यूस्टन करते है दूद का स्राव डैस के दवारा होता है देखिए किसके दवारा होता है प्रोलेक्टिन के दवारा होता है ओप्षन सी सही आंशोगा प्रोलेक्टिन राइट आंशोर ठीक है किसके दवारा होता है प्रोलेक्टिन के दवारा होता है याद रखेगा नेक्स देखिए रक्त के गुलुकोस तरको नियंतित किया जाता है रक्त के गुलुकोस तरको नियंतित किया जाता है किसे सही आंसर होगा इंसुलिन और गुलुकागन किसे ओप्शन भी आपका सिर्जेगा रक्त के गुलुकोस तरको नियंतित किया जाता है इंसूलीन और गलुकागन से याद रखेगा इंसूलीन और गलुकागन राइट आंसर होगा अगला क्यूशन है मानव श्री के अंदर विभीन भागों के बीच समन्वें डेस्ट के माद्यम से प्राप्त किया जाता है किससे प्राप्त किया जाता है आप लोग उताएंगे मानुश्री के अंदर विभीन भागों के बीच समन में डैस के माध्यम से प्राप्त किया जाता है किससे किया जाता है देखीगा तंत्री का और अंत्यसरावी तंतर से प्राप्त किया जाता है ठीक है याद रखेगा और गोली पर मस्तिस्क का किंद्र है अर्थ गोलिये पर मस्तिस्क किसका किंद्र है आप लोग ताइँगे देखिएगा किसका है समझ का किंद्र होता है अगला किंद्र देखिएगा दो नियूरोन के जंचन को कहा जाता है क्या कहा जाता है गुण सूत्री सन्योजन कहा जाता है ओप्शन ए आपका राइट आंसर होगा गुण सूत्री है, सर्योजन का जाता है दो निरोन्स के जंक्सन को, ठीक है, most important question याद रखेगा, next देखिए, अगला question है, निमलेकित में से पर्मुक ओटोजोमल रोग कौन सा है, आप लोग ताइगे, निमलेकित में से पर्मुक ओट पर्मुक ओटोजोमल रोग कौन सा है, कौन सा है, अलजाइमर रोग होता है, option D, अलजाइमर आपका right answer होगा, next देखिए, परकास इंसलेशन के दोरान, जलके विभाजन की रोप में जाना जाता है, splitting of water during photosynthesis is known as, right answer क्या होगा, परकासिक अपगटन, photolysis आपका सही answer होगा, option D, right answer, ठीक है, परकास इंसलेशन के दोरान, जलके विभाजन की रोप में जाना जाता है, परकासिक अपगटन को, next देखिए, और आज का आखरी question, जड से जलका आउस्योशन बढ़ता है, जड से जलका आउस्योशन बढ़ता है, किससे, वास्पोट सेजन में वर्दी से ब लगी हो, तो वीडियो को full support कीजी का friends, वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों आज से जरू करना, जो भी नए बच्चे है, पहली बार विजिट करें चैनल पर, चैनल को subscribe करके, बैल आइकन को प्रेस, जरूर कर लेना, और हमें comment करके जरूर बताना, आपको वीडियो कै कैसी लगी, कितने questions आपने write के हैं, जुरूर होता ना comment करके, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक goodbye, take care, जै हिंद, जै भारत, वंदे मातरम